Hi, this is Zareen. Welcome back to my channel Studychat. आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी अपने English Honours syllabus जो प्रोवाइड की गई है और उसको इसकी लिंक और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड कर दूंगी और आप लोग जाके वहाँ से फॉलो कर सकते हैं अगर आपके पास सिलेबस नहीं है तो। ठीक है, इसमें सभी सब्जेक्ट्स का सिलेबस नहीं दिया गया है, इसमें English Honours सिर्फ सब्जेक्ट का सिलेबस दिया गया है और बाकी की जो सिलेबस है, बाकी जो बुक्स है, जो एक्स्ट्रा जो आप लोगों ने ऐड किया गया है, जो एक्स्ट्रा जैसे इन्वायरमेंटल साइंस और भी जो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है उसमें इसमें ऐड नहीं है, सिर्फ मेन इंग्लिश सब्जेक्ट की ही सिलेबस है। तो फर्स्ट सेमेस्टर की आप देख सकते हैं BEGC 101 Indian classical literature के ब्लॉक 1, ब्लॉक 2 आप देख रहे हैं, ब्लॉक 1 कालिदासा अभिजन शकुंतला। अच्छा, ब्लॉक इसमें आपको 4 यूनिट आ जाएंगे, आप स्क्रीन में देख रहे हैं इंडियन एस्थेटा महाभारता ब्लॉक 2 में है और यूनिट 1 महाभारता और नंबर 2 है dancing from the book of the assembly hall, 3 है the sequence of the dancing और रीडिंग, फोर्थ है the temptation of Karna from Udyog Parva. Block 3 में आ जाता है आपका शूद्रका मृच्छकटिका नंबर यूनिट 1, इसमें भी 4 यूनिट आपको मिल जाएंगे शूद्रा। तरह से आपको सब सिलेबस, आपको ये सारे सिलेबस आपको पढ़नी है आपके English Honours के लिए। पर जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है उसको 2 सेमेस्टर पढ़ना पड़ेगा, सेमेस्टर 1 एंड सेमेस्टर 2, जो कि नेक्स्ट ईयर जब एडमिशन लेंगे उसके नेक्स्ट ईयर में उनका एंड में एग्ज़ाम होगा। तो दोनों सेमेस्टर 1 2 सेमेस्टर का फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम होगा। जैसे मैं एग्ज़ाम दे रही हूँ जुलाई में, तो मुझे first semester plus second semester दोनों सेमेस्टर का सिलेबस को पढ़ना पड़ेगा और दोनों सेमेस्टर को फॉलो करके मुझे एग्ज़ाम देना है। अच्छा, नंबर 2 आ जाता है BEGC 102, ये सब compulsory subject है। जो compulsory subject है उसका, अ, इसमें सिलेबस ऐड किया गया है यूरोपियन क्लासिकल लिटरेचर। मैं 2022, अ, ईयर जून जुलाई में एग्ज़ाम देने वाली हूँ और जून जुलाई, अ, में 2021 में मैंने एडमिशन लिया था। दैट मीन्स जुल-, जुलाई से लेके मेरा अभी अगस्त सितंबर तक मेरा एग्ज़ाम चलेगा और मैं आपसे रूटीन भी शेयर करूँगी। रूटीन मुझे मिल चुका है, कैसे कब कौन सा एग्ज़ाम होगा। लगता है कि, अ, मेरा अगर मैं ये सिलेबस शेयर कर रही हूँ आपसे इसलिए कि जिन लोग के स्टूडेंट्स के पास में सिलेबस नहीं है वो फॉलो कर सकते हैं, उनके हेल्प करेगा। पर ध्यान रहे जो आपने रजिस्ट्रेशन किया है उसका कोड से आप इस सिलेबस के कोड से मैच कर लीजिएगा प्लीज़, क्योंकि आपका जो कोड आपको जो दिया गया है, जो सब्जेक्ट का कोड दिया गया है, वो कोड इसमें अगर मैच करता है तो वो इसका सिलेबस इसमें क्लियर लिखा हुआ है।
होमर जिसे यूरोपियन क्लासिकल लिटरेचर का है, ब्लॉक वन में होमर द इलियड, आपका जाके unit one approaching the Iliad, block two में हो गया आपका सोफो Sophocles Oedipus Rex, unit one है, टू थ्री फोर है, ओडिपस के बारे में पूरा है, ग्रीक थिएटर सब के बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है। इसके बारे में पूरा बुक्स बुक्स का तो रिव्यू मैंने फर्स्ट वीडियो में डाल दिया है, आप जाके देख सकते हैं। स्क्रीन पे यहाँ पे देखिएगा, आपको बुक्स का रिव्यू पूरा मिल जाएगा, कौन कौन सा बुक्स है वो बुक्स का रिव्यू तो आपको दिख जाएगा। मैं आपको सिलेबस शेयर कर रही हूँ। जो प्लाटस पोर्ट ऑफ गोल्ड, अच्छा यूनिट वन में Roman comedy, pot of gold pot है। ब्लॉक फोर में आपको होरेक एंड ओविड आ जाएगा, उसका भी पाँच यूनिट आपको दिया गया है रोमन लिटरेचर में। अब चलिए सेकेंड सेमेस्टर आ जाते हैं, B E G C one zero three Indian writing in English. Block one में tiger for Malgudi, R K Narayan is a very important chapter, ठीक है, मैं भी इसको पूरा पढ़ रही हूँ। Unit one Indian English novel tiger of Malgudi के बारे में डिटेल समरी है, एनालिसिस है, स्टाइल, कैरेक्टराइजेशन सब कुछ डिटेल में दिया गया है ब्लॉक वन के यूनिट वन टू थ्री फोर में। यूनिट टू ब्लॉक टू में आ जाते हैं तो बाइंडिंग वाइन शशि देशपांडे की है, यूनिट वन टू थ्री फोर। हाँ, मेक श्योर जिन लोगों ने अगर मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मैं जो अपना स्टडी कर रही हूँ उस तरीके से मेरे पास जो जो अपडेट आ रहे हैं, जो जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, मैं सब आपसे शेयर कर रही हूँ। और अगर आपको हेल्प मिलता है मुझसे then I am be मुझे अच्छी अच्छा फील होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मालूम नहीं, क्योंकि ऑनलाइन हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और हम लोग ऑफलाइन मतलब हम लोग ऑफलाइन हम लोग क्लासेस नहीं मतलब कॉलेजेस में जाकर रेगुलर क्लासेस नहीं करते हैं, और जिसकी वजह से हम लोग को थोड़ी बहुत दिक्कतें आती है, जिसकी मिसकम्युनिकेशन हो रही है, हम लोग स्टूडेंट अट्रैक्शन नहीं हो पा रहे। इसलिए मैंने ये चैनल खोला Studychat की मैं जो पढ़ाई जो भी पढ़ाई कर रही हूँ वो सब मैं आपसे शेयर करूँ, आपको अगर हेल्प होता है that is very good. So अच्छा आ जाते हैं block three poetry sir, unit one two three four. इसमें जब ब्लॉक फोर में शॉर्ट स्टोरी आ जाएगा, यूनिट वन टू थ्री फोर में शॉर्ट स्टोरी, पूरा शॉर्ट स्टोरी आपको दिखेगा। B G C one zero four, अच्छा British poetry and drama fourteen through seventeen century, ये भी एक सब्जेक्ट है। तो कोड तो आप Telegram में जाइए, वहाँ पे भी आप मेरे चैनल को ऐड कर लीजिए, वहाँ पे भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है। ब्लॉक फोर में आ जाते हैं हम लोग का B G C one zero four poetry, B G C one zero four poetry and drama fourteen to seventeen century. Block one में चौजर एंड स्पेंसर की सारे यूनिट वन टू थ्री फोर दिया गया है, पूरा सब मेंशन है। ब्लॉक टू में शेक्सपियर एंड ड्रोन, एंड ब्लॉक थ्री में मार्लो डॉक्टर फास्टस के बारे में है, इसके भी चार यूनिट दिए गए। शेक्सपियर मैकबेथ ब्लॉक फोर में है, इसके भी चार यूनिट दिए गए, मैकबेथ के बारे में पूरा है। थर्ड सेमेस्टर आ जाता है जो कि सेकेंड ईयर, सेकेंड ईयर मतलब जब हम लोग नेक्स्ट ईयर जाएंगे तो हम लोग को कौन-कौन से सब्जेक्ट और क्या सिलेबस पढ़ना है, अब ये आ जाते हैं, ठीक है। B G C one zero five American literature हम लोग को पढ़ना पड़ेगा। ब्लॉक वन में है आपका आर्थर मिलर, ऑल माई सन्स, है वथ्रोन द स्कारलेट लेटर, इसके भी चार यूनिट है। ब्लॉक थ्री में शॉर्ट फिक्शन पढ़ने को मिलेंगे। ब्लॉक फोर में America, American poetry and introduction, इसके भी चार मिलेंगे। अच्छा, B G C one zero six में आ जाता है पॉपुलर लिटरेचर। ब्लॉक वन में आपका पॉपुलर लिटरेचर के बारे में पूरा क्लियर है, इसमें भी चार यूनिट मेंशन है। ब्लॉक टू में जनरी ऑफ पॉपुलर लिटरेचर है, इसमें भी चार यूनिट मेंशन किया गया है, इसको आप लोग ब्लॉक फोर में genre of popular literature three है। अच्छा, B G C one zero seven British poetry और drama seventeen to eighteen century, John Webster Duchess of Malfi, इसके भी चार यूनिट आपको पढ़ने पड़ेंगे। ब्लॉक टू में आपका जॉन मिल्टन ये है, इनके भी चार यूनिट आपको पढ़ने पड़ेंगे। ब्लॉक थ्री में जॉन ड्राइडेन मैक फ्लेक्नो, इसके भी चार यूनिट है। Block four Alexander Pope the rape of the lock, इसके भी चार यूनिट है। फोर्थ सेमेस्टर आ जाते हैं। फोर्थ सेमेस्टर में हम लोग B G C one zero eight पढ़ेंगे। तो थर्ड फोर्थ सेमेस्टर किसका हो गया बताइए? तो थर्ड फोर्थ सेमेस्टर हो गया सेकेंड ईयर, जो हम लोग English Honours कर रहे हैं। फर्स्ट ईयर जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, जैसे कि मैं अभी फर्स्ट ईयर की स्टूडेंट हूँ, सेकेंड ईयर में जाओगी तो थर्ड एंड फोर्थ का मुझे दोनों प्रिपरेशन करना पड़ेगा। तो ये भी सेकेंड ईयर का सिलेबस है। B G C one zero eight British literature eighteen century, Daniel Defoe, Robinson Crusoe. Block two Jonathan Swift, Gulliver's Travel books three and four. Block three William Congreve the way of the world, इसके भी चार यूनिट है। सबके चार यूनिट के आपको डिटेल से उसमें पूरा चैप्टर्स क्लियर है, उसमें आप पढ़ लीजिएगा। अब बुक्स का रिव्यू मैंने फर्स्ट वीडियो में बना चुकी हूँ, मेरा वीडियो आप देख सकते हैं, चैनल में वीडियो अपलोडेड है। बुक्स का रिव्यू आप देख लीजिएगा, बुक्स कैसा होता है। मैं सिर्फ फर्स्ट ईयर का बुक्स अपलोड की हूँ, सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर का बुक्स मैंने अपलोड किया है, आप देख सकते हैं। ब्लॉक फोर में Thomas Gray elegy return of a country churchyard और B G C one zero nine British romantic literature, romantic literature block one, block two में ब्रिटिश रोमांटिक लिटरेचर टू। अच्छा, इसके भी चार यूनिट आ गए हैं।
अच्छा, B G C one zero ten, one hundred ten, sorry, one hundred ten British literature nineteen century के बारे में पढ़ाया जाएगा। इसमें भी चार ब्लॉक है दिए हुए हैं, वन टू थ्री फोर आप देख सकते हैं, और हर ब्लॉक में चार यूनिट है। और जैसे कि a tale of two cities block one में, ब्लॉक टू में mayor of Casterbridge, block three में Victorian poetry one, Victorian poetry through block four में ये आपको पढ़ना पड़ेगा। तो आपका आ जाता है फिफ्थ सेमेस्टर। फिफ्थ सेमेस्टर कौन सा होगा आपका? थर्ड ईयर। जो थर्ड ईयर के में हम लोग जो अभी एग्ज़ाम देंगे तो हम लोग को जो पढ़ना पड़ेगा वो ये सिलेबस है। B G C one one ये compulsory subject है, और जो एडिशनल सब्जेक्ट है वो इसमें मेंशन नहीं किया हुआ है, सिर्फ compulsory subject मेंशन है। एडिशनल सब्जेक्ट का कुछ और सिलेबस है वो इस वीडियो में नहीं है, वो आपको सिर्फ आपको compulsory subject का स-, ये मिल रहा है, सिलेबस प्रोवाइड की हूँ मैं। B G C one zero one women's writing, block ion fictional prose, ठीक है। अ, इसके भी चार ब्लॉक है, शॉर्ट स्टोरी, पोइट्री, नॉवेल सब है। B G C one zero two one one twelve British literature in early twenty century, modernism, novel, इसमें भी है, नॉवेल दिया हुआ है, एक पोइट्री दिया हुआ है, चार ब्लॉक में सबकी चार यूनिट है, क्लियरली सबको पढ़ना अच्छे से है। B G one four one understanding prose discipline specific, block one में वैरायटीज़ ऑफ प्रोज है, ब्लॉक टू में form of prose short story and essay है, ब्लॉक थ्री में बायोग्राफी ऑटोग्राफी है, ब्लॉक फोर में diary speech literature and travel travelogues है, ठीक है। वन फोर्टी टू में अंडरस्टैंडिंग ड्रामा डिसिप्लिन स्पेसिफिक है, इसमें भी one two three four unit दिया गया, हर यूनिट में फोर यूनिट है, ब्लॉक हर ब्लॉक में फोर यूनिट है। ब्लॉक वन में ड्रामा, ब्लॉक टू में आर्थर मिलर, अ, मोहन राकेश, नगोमी वॉ, ये सब दिया हुआ है। सिक्स सेमेस्टर जो कि आपका फाइनल ईयर जब होगा, थर्ड ईयर का सिक्स सेमेस्टर है, जो कि फिफ्थ और सिक्स का एग्ज़ाम आपका थर्ड ईयर में होगा, ठीक है। B G C one zero three modern European drama, block one Henrik Ibsen ghost, unit Henrik Ibsen life time work, realism and beyond, themes and characterisation, structure and style of the play. Block two में आता है Bertolt Brecht, the good woman of Szechuan, और ब्लॉक थ्री में Samuel Beckett waiting for Godot, ठीक है। आ, इस तरह से इसके भी चार ब्लॉक है, यूगिनी आइनिस, rhinoceros, B G C post colonial literature, block one में novel Nadine Gordimer's Julie people, block two में शॉर्ट स्टोरी भी आ जाते हैं, ब्लॉक थ्री में पोइट्री है, इसके बारे में पूरे डिटेल में दिया हुआ है, सभी यूनिट में ड्रामा भी दिए हुए ब्लॉक फोर में। अच्छा, B E G C one forty three understanding poetry discipline specification British ये भी एक सब्जेक्ट है जो हमारा थर्ड ईयर में आएगा, वन फोर्टी थ्री।
ब्लॉक टू में अमेरिकन पोइट्री है, ब्लॉक थ्री में इंडियन इंग्लिश पोइट्री है, ब्लॉक फोर में पोइट्री फ्रॉम द मार्जिन है। अच्छा वन फोर्टी फोर सब्जेक्ट भी है, understanding the novel discipline block one two Kate Coffin, two Gopinath Mohanty, block three Chinua Achebe, block four and this all the syllabus has been completed. उतना मैं डिटेल नहीं बोलूँगी क्योंकि आप लोग खुद पढ़ के अच्छे से समझ लीजिएगा। मैं आपको जस्ट आपको क्लियर फिर से बोल रही हूँ, जो जो चैनल में नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि जो हम लोग स्टडी करें ना इस पर बारे में हम लोग अच्छे से इसके बारे में जान सके। तो मुझे जो जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, जो मैं पढ़ रही हूँ, क्योंकि मैं इस पर इसी लाइन से मैं जा रही हूँ तो मैं पढ़ाई कर रही हूँ, तो मुझे जो प्रोवाइड इंफॉर्मेशन मिल रहा है मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। अगर आप लोगों की हेल्प करता है तो ये बहुत अच्छी बात है। आप लोग भी परेशान होते होंगे कहाँ से क्या ले क्या ले, आपके हज़ार क्वेश्चन होते होंगे। तो अगर कुछ क्वेश्चन है जो मैं सॉल्व कर सकती हूँ देन ओके आप पूछ सकते हैं। अगर मुझसे जो हो सकेगा मैं सॉल्व कर सक कर दूँगी और वरना कोई बात नहीं है। बट मैं आपको क्लियर बोल दूँ, फर्स्ट हम लोग जो uh, जैसे कि जून जुलाई एग्ज़ाम में एक uh, मेरे सब्सक्राइबर ने किसी ने comment किया था कि मैं एग्ज़ाम मेरा कब होगा, तो अगर आप जून जुलाई के सेशन में एग्ज़ाम एडमिशन ले रही हैं तो नेक्स्ट ईयर के जून जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा। दैट मीन्स अभी जैसे मैंने लास्ट ईयर जुलाई में एडमिशन लिया था तो मुझे अब जुलाई के इस साल में एग्ज़ाम देना पड़ रहा है। अगर आपने दिसंबर जनवरी में एडमिशन लिया है तो नेक्स्ट ईयर जो दिसंबर जनवरी होगा उसमें आपको एग्ज़ाम देना है। तो याद रहे English Honours के जो स्टूडेंट है, दो सेमेस्टर जो होते हैं हर ईयर में, उन दोनों सेमेस्टर को ऐड करके ईयरली एग्ज़ाम देना है। छः महीना पे एग्ज़ाम नहीं होगा, साल में एक बार एग्ज़ाम होगा, क्योंकि मैंने क्योंकि मैं साल में एक बार एग्ज़ाम दे रही हूँ तो मैं आपको वही इंफॉर्मेशन दे रही हूँ। तो मैं English honour B A G C course की स्टूडेंट हूँ और मैं साल में एक बार एग्ज़ाम दे रही हूँ। फ़िलहाल तो करंट अपडेट यही है और फ्यूचर में कुछ चेंजेस ऐसा कुछ होता है तो मैं नहीं बोल सकती हूँ, बट ये करंट जो था वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो होप आपको अच्छी लगी होगी। कोई कन्फ्यूजन क्लियर है तो आप comment कीजिए, Telegram चैनल पे जाइए और मैं इंस्टाग्राम में भी अपडेट करूँगी, वहाँ पे कुछ ऐसा रहे तो आप मुझसे डीएम करके क्वेश्चन कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में भी मैं दोनों का लिंक प्रोवाइड कर दूँगी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, Telegram चैनल के भी, इंस्टाग्राम के भी, प्लस आपको जो ये सिलेबी है उसके बारे में भी मैं आपको लिंक दे दूँगी, एक्सेस मिल जाएगा। इसके अलावा और भी सब्जेक्ट है, सिर्फ ये सब्जेक्ट नहीं है, इसके अलावा और भी सब्जेक्ट है। जैसे मैंने फर्स्ट सेकेंड ईयर का सेमेस्टर का एग्ज़ाम दी तो मेरे आठ सब्जेक्ट है टोटल, और इसमें टोटल कितने सब्जेक्ट दिखा रहे हैं मैं आपको दिखा दे रही हूँ। One B G C one zero one, two ये दो सब्जेक्ट है, थ्री तीन सब्जेक्ट है, फोर चार सब्जेक्ट है, थर्ड ठीक है, ये चार सब्जेक्ट है, ये चार सब्जेक्ट इसमें शो कर रहा है, बट मेरे, मैंने कितना, मैं कितना सब्जेक्ट का प्रिपरेशन कर रही हूँ एग्ज़ाम के लिए, आठ सब्जेक्ट के लिए कर रही हूँ। दैट मीन्स चार सब्जेक्ट है और चार का मुझे और भी सिलेबस है, और भी बुक्स है, और भी सब्जेक्ट है, और भी पढ़ना है। तो वो कोड आप देख लीजिएगा क्योंकि उसमें वो अलग है। ये सिर्फ English Honours का जो मेन सब्जेक्ट है उसका सिलेबस दिया गया है। थैंक यू, वी विल, हम लोग देखेंगे आपको, फिर हम लोग कुछ और वीडियो में आपसे मिलते हैं। बाय बाय, टाटा।